आपका सहयोग और आपका
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं prime TV, मैं हूं मनीष भदौरिया। शुरुआत करते हैं चार बजे की चार बड़ी खबरों से। मल्लिकार्जुन खड़गे देश के सबसे पुरानी राजनीतिक पार्टी कांग्रेस के नए अध्यक्ष बन गए हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे को सात हजार आठ सौ सत्तानवे वोट मिले, जबकि उनके खिलाफ चुनाव लड़ रहे शशि थरूर को एक हजार बहत्तर वोट मिले हैं। वहीं चार सौ सोलह वोट अमान्य हो गए। कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए सत्रह अक्टूबर को वोटिंग में कुल नौ हजार तीन सौ पचासी डेलीगेट्स ने वोट डाले थे। कांग्रेस को चौबीस साल बाद गांधी परिवार से बाहर का अध्यक्ष मिला है। इससे पहले सीताराम केसरी गैर गांधी अध्यक्ष थे। वहीं चुनाव प्रक्रिया पर सवाल उठाने वाला लेटर के लीक होने को शशि थरूर के लिए दुर्भाग्यपूर्ण बताया जा रहा है। उन्होंने कहा कि यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि सी ई ए को लिखा एक अतिरिक्त पत्र में मीडिया में लीक कर दिया गया है। मुझे उम्मीद है कि सलमान सोज के स्पष्टीकरण से अनावश्यक विवाद खत्म हो जाएगा। यह चुनाव कांग्रेस के मजबूत होने के लिए है, ना कि बांटने के लिए। चलो आगे बढ़ते हैं। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता विवेक शाही मौजूद हैं। विवेक, कांग्रेस को नया अध्यक्ष मिल गया है मल्लिकार्जुन खड़गे के रूप में, इसको लेकर आपके पास क्या जानकारी है और कांग्रेस में कितनी मल्लिकार्जुन खड़गे जो नए अध्यक्ष बन गए हैं, इनको लेकर कितना उत्साहित नजर आ रही कांग्रेस, और कितनी जान कितनी जान आपको लग रही कि इन्होंने जान फूकेंगे और दो हज़ार चौबीस को लेकर ये एक मजबूत आधारशिला देंगे?
जी मनीष जी, इस समय हम उत्तर प्रदेश के कांग्रेस मुख्यालय पे खड़े हुए हैं और यहाँ पे समर्थकों का काफी हुजूम हुजूम जो है जुटा हुआ है। जिस वक्त से हम आए हैं वहाँ यहाँ पे ढोल नगाड़ों के साथ साथ आतिशबाजियां भी हमने देखी है। पटाखे फोड़ते हुए समर्थक उत्साहित लग रहे थे। मल्लिकार्जुन खड़गे के नाम के जयकार लगा रहे थे, कांग्रेस के नाम के जयकार लगा रहे थे। जिस प्रकार से देश की सबसे पुरानी राजनीतिक पार्टी को आज चौबीस साल बाद एक गैर गांधी परिवार से अध्यक्ष चुन के मिला है, तो ये कांग्रेस के लिए एक बेहद ही ऐतिहासिक दिन है मनीष जी। और जैसा कि जैसा कि बात है कि कांग्रेस पार्टी में अभी प्रदेश प्रदेश अध्यक्ष का भी चुनाव जो है प्रदेश प्रदेश अध्यक्ष को भी चुना गया था बृजलाल खाबरी जी के रूप में, और आज जो है चौबीस सालों बाद जो है कांग्रेस पार्टी में अध्यक्ष पद के लिए चुनाव हुआ है, तो कांग्रेस के लिए एक लोकतांत्रिक और ऐतिहासिक दिन रहा है। अभी हमारे साथ कुछ कुछ देर पहले तो बृजलाल खाबरी जी जुड़े थे, उनसे हमने पूछा कि प्रदेश अध्यक्ष और राष्ट्रीय अध्यक्ष का तालमेल कैसा होगा आने वाले चुनाव में, आम चुनाव में या फिर निकाय चुनाव में कैसा होगा, तो उन्होंने prime TV से बातचीत में बताया कि तालमेल बेहद ही अच्छा है। खड़गा मल्लिकार्जुन खड़गे जो है वो इक्यावन साल से कांग्रेस की सेवा कर चुके हैं, रेल मंत्री रहे थे, विपक्ष में कांग्रेस के नेता रहे थे और और जो है कि इक्यावन साल से वो कांग्रेस के लिए सर्व करते आ रहे हैं। तो ये, ये जो नई नई नया परिवर्तन है, जो जो इसे ऐतिहासिक परिवर्तन के रूप में देखा जा रहा है, तो उन्होंने उन्होंने बताया, बृजलाल खाबरी जी ने हमसे बताया कि भारतीय जनता पार्टी को आने वाले आम चुनाव दो हज़ार चौबीस में उखाड़ फेंकने की रणनीति है जिस पर काम हो रहा है। हमें नए राष्ट्रीय अध्यक्ष मिल गए हैं, उनके नेतृत्व में आ, हमारी पार्टी जो है सारे कदम उठाएगी। उनके नेतृत्व में हम बड़ी से बड़ी जीत आने वाले चुनाव में, निकाय चुनाव से लेकर आम चुनाव में दर्ज करेंगे। मनीष जी,
विवेक, मल्लिकार्जुन खड़गे के कांग्रेस के अध्यक्ष बनने पर कांग्रेसों में कांग्रेस में आ, पार्टी में और पदाधिकारियों में बहुत खुशी की लहर देखने को मिल रही है। ढोल नगाड़ों के साथ उनका स्वागत भी किया जा रहा है। ये कांग्रेस के पदाधिकारियों का क्या कहना है इस पे?
ये जो है मल्लिकार्जुन खड़गे खड़गे की जीत जीत के बाद अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि प्रदेश अध्यक्ष बृजलाल खाबरी जी ने उनको शुभकामनाएं दी हैं। उनके अलावा शशि थरूर जी को भी उन्होंने शुभकामनाएं दी हैं। आपको पता है कि मल्लिकार्जुन कुल अड़सठ सौ से ज्यादा वोटों से वो जीते हैं। खाबरी ने कहा कि नब्बे।
उन्हें वोट जो है रद्द कर दिए गए थे और शशि थरूर को कुल एक हजार बहत्तर वोट मिले थे। उनके अलावा उन कार्यकर्ताओं में उत्साह है और कार्यकर्ताओं ने कहा है कि जिस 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 तरह ये चुनाव संपन्न हुआ है, एक मल्लिकार्जुन खड़गे जो है राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में चुना गया है, एक दलित होते हुए भी उनको चुना गया है, तो ये दलितों के उत्थान के लिए कांग्रेस कार्य कर रही है। और भारतीय जनता पार्टी पर बड़ा आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा कि इन्होंने सिर्फ दलितों को लूटने का काम किया है, लेकिन देश की सबसे पुरानी राजनीतिक पार्टी जो है एक दलित को आगे बढ़ा के, अध्यक्ष पद पर आगे बढ़ा के दलितों के उत्थान की बात कर रही है। मनीष जी।
विवेक, एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी गई है मल्लिकार्जुन खड़गे को दो हज़ार चौबीस के इलेक्शन को लेकर। आपको क्या लगता है कि दो हज़ार चौबीस के इलेक्शन के लिए उनकी क्या रणनीति हो सकती है संगठन को लेकर? कहीं ना कहीं वो बदलाव भी कर, कर सकते हैं। और राहुल गांधी और सोनिया गांधी का इस पर क्या वक्तव्य आया, उन्होंने इस पर क्या कहा है, उनको क्या शुभकामनाएं दी हैं और क्या उम्मीदें जताई हैं?
जी, निश्चित तौर पर मनीष जी, ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है मल्लिकार्जुन खड़गे पे। जहां तक कांग्रेस अध्यक्ष की बात की जाए तो पिछले कई दिनों से रस्साकसी चल रही थी, महीने दो महीने से ये ये चीजें चल रही थी। राहुल गांधी ने मना किया, फिर सोनिया गांधी के पाले में गेंद को डाला गया, उन्होंने मना किया, तो ये काफी दिनों से रस्साकसी चल रही थी। बीच में अशोक गहलोत जी का नाम जो है वो चर्चा में आया था। ऐसा कहते हैं कि सोनिया गांधी ने खुद उनका नाम लिया था अध्यक्ष पद के लिए और कहीं ना कहीं अशोक गहलोत मान भी गए थे, लेकिन सहमति राजस्थान के मुख्यमंत्री के पद पर नहीं बनी थी, क्योंकि कांग्रेस जो है वो वो सचिन पायलट को आगे करना चाहती थी और गहलोत खेमा इससे खुश नहीं था। तो अशोक गहलोत का ये विचार त्यागने के बाद, कांग्रेस अध्यक्ष त्यागने के बाद उन्होंने सोनिया गांधी को माफी भी मांगी थी कि वो अध्यक्ष पद का चुनाव नहीं लड़ेंगे। तो कहीं ना कहीं बाद में जो है मल्लिकार्जुन खड़गे को जो है पार्टी शीर्ष नेताओं का और राहुल गांधी, सोनिया गांधी का आशीर्वाद प्राप्त था, जिसकी वजह से उनकी एंट्री की गई। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि मल्लिकार्जुन खड़गे राजस्थान भी गए थे गांधी परिवार की तरफ से बात करने अशोक गहलोत के बाद में इनका नाम चर्चा चर्चा पहले ये लिस्ट में थे नहीं, तो निश्चित तौर पर ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, क्योंकि आप देश के सबसे पुरानी राजनीतिक पार्टी के अध्यक्ष बने हैं, जिसका सामना भारतीय जनता पार्टी भारतीय जनता पार्टी जैसे बड़ी बड़ी विपक्षी पार्टी से करना है, जो कि लगभग लगभग हर जगह अपनी सरकार चला रही है।
जी
केंद्र में दूसरी बार उनकी पूर्व बहुमत की सरकार बनी है, उत्तर प्रदेश में दो बार पूर्व बहुमत की सरकार चला रहे हैं, तो काफी बड़ी जिम्मेदारी है मनीष जी।
जी
वहीं राहुल गांधी का राहुल गांधी का वक्तव्य आया, उन्होंने मल्लिकार्जुन खड़गे को बधाई दी है, वहीं शशि थरूर को भी बधाई दी है चुनाव लड़ने के लिए, मल्लिकार्जुन खड़गे को उन्होंने बधाई दी है।
विवेक
मनीष जी।
विवेक चुनाव प्रक्रिया पर सवाल उठाने वाले एक लेटर जो लीक हुआ है, क्या उसको लेकर शशि थरूर का भाग्य दुर्भाग्य में तब्दील हुआ है? ये कहां तक?
जी ये जो उनके
हाँ हाँ जी विवेक
जी मनीष जी, ये जो उनके उनके जो पोलिंग एजेंट है सलमान को, जो उन्होंने यूपी, उन्होंने तो पहले तो ये ये, ये कहा कि कुछ कुछ जगहों पे धांधली हुई है और उन्होंने ऐसी बातें सामने आई कि यूपी की जो वोटिंग है उनको अमान्य करने की बात भी सामने सामने आई थी सलमान खुर्शीद के द्वारा। फिर एक लेटर जो है मीडिया में लीक हो जाता है, शशि थरूर जिस पर अपनी प्रतिक्रिया देते हैं, जो कहते हैं कि ये मेरे लिए बेहद ही दुर्भाग्यपूर्ण है, क्योंकि कांग्रेस के लिए एक बेहद ही लोकतांत्रिक और ऐतिहासिक दिन है, जिसे एक लोकतांत्रिक और ऐतिहासिक दिन में याद करना चाहिए, न कि किसी एक लेटर के लीक होने के लिए याद करना चाहिए। निश्चित तौर पर ये थोड़ा दुर्भाग्य तो दुर्भाग्यपूर्ण शशि थरूर जी के लिए तो है मनीष जी।
जी, मल्लिकार्जुन खड़गे को बहुत बहुत शुभकामनाएं अध्यक्ष पद के लिए। फिलहाल इस खबर पर जुड़ने के लिए विवेक आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अयोध्या में दीपावली के होने वाले दीपोत्सव कार्यक्रम को लेकर तैयारियां तेज हो गई। आज सीएम योगी अयोध्या पहुंचे और कार्यक्रम स्थल का निरीक्षण किया। साथ ही आवश्यक कार्रवाई हेतु अधिकारियों को दिशा निर्देश भी जारी किए। सीएम योगी इससे पहले राम की पौड़ी पर पहुंचे और घाट का निरीक्षण किया। इस दौरान सीएम के साथ जयवीर सिंह, अवनीश अवस्थी उपस्थित रहे। सीएम योगी ने यहां पर पुलिस प्रशासन के अफसरों को निर्देश दिया। भव्य दीपोत्सव की तैयारियों को लेकर सीएम योगी ने निर्देश दिया है कि अयोध्या में इस बार दीपोत्सव का भव्य बनाने की तैयारियां हैं। इसके साक्षी खुद पीएम मोदी नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी तेईस अक्टूबर को अयोध्या पहुंचेंगे, जहां पर वो सरयू में आरती में सम्मिलित होने के साथ ही रामलला के दर्शन भी करेंगे। इसी के साथ दीपोत्सव के कार्यक्रम में भी हिस्सा लेंगे। इसको लेकर तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी हैं। आज इन्हीं तैयारियों का जायजा लेने के लिए सीएम योगी अयोध्या पहुंचे और कार्यक्रम स्थल का जायजा लिया। वहीं अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश भी दिए हैं। इस खबर पर हमारे साथ अयोध्या से राघवेंद्र मौजूद हैं। राघवेंद्र, आज सीएम योगी अयोध्या पहुंचे और जानकार वहां का निरीक्षण किया, तैयारियों का पूरा निरीक्षण किया, क्योंकि तेईस अक्टूबर को सीएम योगी पीएम मोदी खुद आ रहे हैं वहां पर, और चाक चौबंद व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए खुद सीएम योगी वहां पर आज अयोध्या के दौरा किए हैं। आपके पास इसको लेकर पूरी क्या जानकारी आ रही है?
सीएम योगी खुद कार्यक्रम स्थल का निरीक्षण कर रहे हैं और आवश्यक कार्रवाई हेतु अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश दे रहे हैं। इससे पहले भी दीपा दीपोत्सव अयोध्या में बड़ी धूमधाम के साथ मनाया गया है और फिर एक बार दीपोत्सव धूमधाम से मनाने और एक नए रिकॉर्ड के तहत दीपोत्सव को तैयारियों का जायजा लेते हुए तो आपको बता दें कि सत्तर लाख दियों से जगमगाएगा राम की नगरी अयोध्या और इसी की तैयारियों का जायजा लेते हुए सीएम योगी आज अयोध्या में मौजूद हैं और आवश्यक दिशा निर्देश उन्होंने अधिकारियों को जारी किए हुए हैं, क्योंकि तेईस अक्टूबर को खुद पीएम मोदी वहां पे उपस्थित होंगे और सरयू आरती वो में सम्मिलित होंगे। समाजवादी पार्टी के संरक्षक रहे मुलायम सिंह यादव का अस्थि कलश विसर्जन प्रयागराज के संगम में किया गया। पिता का अस्थि कलश लेकर सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव बुधवार सुबह प्रयागराज पहुंच गए थे और अब गंगा यमुना के संगम में मुलायम सिंह यादव की अस्थियों को प्रभावित किया। इस दौरान सपा मुखिया के साथ उनके परिवार के अन्य सदस्य भी मौजूद रहे। बुधवार सुबह ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर करीब अखिलेश यादव अपने पिता का अस्थि कलश लेकर प्राइवेट प्लेन से बमरौली एयरपोर्ट पर पहुंचे थे, जहां से सड़क मार्ग के जरिए वो संगम जाकर उन्होंने अस्थि कलश से को विसर्जित किया। इस मौके पर शिवपाल यादव, धर्मेंद्र यादव साथ में उनके परिवार के अन्य सदस्य भी मौजूद थे। तो आपको बता दें कि धरती पुत्र मुलायम सिंह यादव के देहांत के बाद एक बहुत बड़ी क्षति प्रदेश की जनता को झेलनी पड़ी, देश की जनता को झेलनी पड़ी है। समाजवादी पार्टी कहीं ना कहीं मुलायम सिंह के को याद करके कहीं ना कहीं दुखी भी है और उनको बहुत ही प्रेम करती थी। धरती पुत्र मुलायम सिंह को यूं ही नहीं कहा जाता था, वो बहुत ही कुशल वक्ता, बहुत ही कुशल नेतृत्व करने वाले, संगठन के बहुत मजबूत पदाधिकारी और नेता रहे। उन्होंने पार्टी को, समाजवादी पार्टी को एक उच्च स्तर पर पहुंचाया। आज समाजवादी पार्टी के संरक्षक मुलायम सिंह यादव की अस्थि कलश को लेकर प्रयागराज में के संगम में विसर्जन करने के लिए उनके पुत्र अखिलेश यादव, शिवपाल यादव साथ में संगम पर पहुंचे और उनके अस्थि कलश को गंगा जी में प्रवाहित किया। इस दौरान सपा मुखिया के साथ परिवार के अन्य सदस्य भी मौजूद रहे और बुधवार सुबह ग्यारह बज के चालीस मिनट पर अखिलेश यादव पिता अस्थि कलश लेकर प्राइवेट प्लेन से बमरौली एयरपोर्ट पर पहुंचे, जहां सड़क मार्ग के जरिए संगम पर जाकर उन्होंने अस्थि कलश को विसर्जित किया। इस मौके पर शिवपाल यादव, धर्मेंद्र यादव, परिवार के अन्य सदस्य भी उनके साथ मौजूद रहे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, अखिलेश यादव संगम पर अपने पिता मुलायम सिंह यादव के अस्थि कलश को विसर्जित करके गंगा का स्नान किया अपने परिवार के साथ में।
और हमने भावभीनी श्रद्धांजलि उनको अर्पित करी। संगम तट पे जैसे ही आज अखिलेश यादव वहां पे पहुंचे, वहां पे सपा कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों का एक बड़ा जमावड़ा लग गया और वो भी अपने नेताजी को भावभीनी श्रद्धांजलि उन्होंने भी अर्पित की। प्रयागराज से हमारे संवाददाता पवन पटेल मौजूद हैं। पवन, आज अखिलेश यादव प्रयागराज पहुंचे अपने पिता मुलायम सिंह यादव के अस्थि कलश को लेकर, इसको लेकर आपके पास क्या जानकारी है?
बिल्कुल मनीष, जिस तरीके से संगम नगरी प्रयागराज का अपना एक पौराणिक महत्व है, लोग का, कहा जाता है कि प्रयागराज में अस्थि विसर्जन करने के बाद मृत आत्मा को मोक्ष की प्राप्ति होती है। हालांकि अभी दो दिन पहले जब सपा प्रमुख अखिलेश यादव अपने पिता दिवंगत उनके पिता जो है सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव की अस्थियां उन्होंने हरिद्वार में विसर्जित की थी। आज वो उनका प्रयागराज का दौरा बना। आज वो प्रयागराज उनका आने का जो समय था वो करीब ग्यारह बज के चालीस मिनट का था। थोड़ी सी देरी में वो प्रयागराज के संगम तट पहुंचे और प्रयागराज के संगम तट के वी आई पी घाट पे आज अखिलेश यादव ने सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव की अस्थियां विसर्जित की। इस दौरान उनके जो चाचा हैं शिवपाल यादव वो भी मौजूद रहे और भारी मात्रा में जो सपा के समर्थक है, सपा के जो नेता है वो भी मौजूद थे। तो जो तस्वीरें हैं निश्चित रूप से वहां पे जो है बड़ी भावभीनी थी। जो वहां पे जो सपा के समर्थक है, नेताजी अमर रहे, मुलायम सिंह यादव अमर रहे के नारे लगाते रहे। और वहां पे आज जब संगम तट पे जब अखिलेश यादव ने सपा संरक्षक की अस्थियां विसर्जित की, उस समय जो वहां पे जो सपा के कार्यकर्ता थे उनकी आंखें वहां पे नम दिखी। बिल्कुल जी मनीष।
पवन, साथ में उनके परिवार के अन्य सदस्य भी मौजूद थे, उनके परिवार में अन्य सदस्यों में कौन कौन वहां पे उपस्थित था?
हालांकि उनके परिवार में अन्य सदस्यों के जो सबसे बड़ा चेहरा बताया गया था वो बताया गया था कि उनकी पत्नी डिंपल साथ होंगी, लेकिन तस्वीरों में डिंपल यादव नहीं नजर आई। हालांकि जिस तरीके से अभी तक राजनीतिक बात की जाए तो जिस तरीके से अभी तक देखा गया था कि शिवपाल यादव के और अखिलेश यादव के कहीं ना कहीं थोड़ी सी दूरियां नजर आ रही थी, लेकिन जब यहाँ नेताजी की अस्थियां विसर्जित करने के जब वक्त आया तो वही शिवपाल यादव एक मुखिया की तरह अखिलेश यादव के सामने से चलते नजर आए और उन्होंने हाथ लगाकर नेताजी की अस्थियां को संगम में विसर्जित किए हैं। तो जो तस्वीरें हैं वो साफ तौर पे दिखा रही थी कि जो एक परिवार की जो विवाद था वो कहीं ना कहीं नेताजी के जो है मृत्यु के बाद से वो दूरियां कहीं ना कहीं कम हुई हैं और ये पूरे परिवार के लोग थे एक साथ मिलकर उन्होंने यहाँ पे अस्थियों को विसर्जित किया है संगम में। जी मनीष।
जी पवन, इस खबर पर जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Ghaziabad में थाना नंदग्राम क्षेत्र में एक महिला को गाड़ी में जबरदस्ती उठा के गैंगरेप का मामला सामने आया है। बता दें कि गैंगरेप करने के बाद महिला के गुप्तांगों में दरिंदों ने लोहे की रॉड घुसा दी। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने महिला को आनन फानन में इलाज के लिए भर्ती कराया, जहां पर महिला जिंदगी और मौत के बीच जूझ रही है। फिलहाल पुलिस ने पांचों आरोपियों ने गिरफ्तार कर लिया है और आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। इसके साथ ही दिल्ली महिला आयोग के अध्यक्ष स्वाति मालीवाल ने Ghaziabad पुलिस को नोटिस जारी किया है और पुलिस प्रशासन से जवाब मांगा है। बड़ी शर्मनाक घटना ये फिर से एक बार Ghaziabad में हुई है। इससे पहले निर्भया कांड हुआ था, अब फिर एक बार Ghaziabad में एक महिला की अस्मत लूटी गई और उसके साथ दरिंदगी सामने आई है।
सुबह लगभग साढ़े तीन बजे थाना नंदग्राम पुलिस को यू पी एक सौ बारह के माध्यम से सूचना मिली कि आश्रम रोड के पास एक महिला वहाँ पर पड़ी हुई हैं। तत्काल ही पुलिस मौके पर पहुंच गई एवं इनको अस्पताल लेकर गए। पूछताछ में उन्होंने बताया कि ये नंद नगरी दिल्ली की रहने वाली हैं एवं एक दिन पहले अपने भाई के जन्मदिन मनाने के लिए थाना नंदग्राम क्षेत्र बॉम्बे कॉलोनी में आई थी। जब इनके भाई ने इनको वापस छोड़ा तब वहाँ से इनको कुछ लोग ले गए जो कि इनसे पूर्व में ही परिचित हैं। पहले इन्होंने बताया कि दो लोग थे, बाद में इन्होंने बताया कि पांच लोग हैं और उनके साथ उन्होंने दुष्कर्म करा।
जन्मदिन मनाकर Ghaziabad से रात में वापस आ रही थी। सड़क सड़क पे खड़ी ऑटो का इंतजार कर रही थी। इतने में एक स्कॉर्पियो गाड़ी में चार लोग आए और लड़की को जबरदस्ती उठा के ले गए। वो उसको एक अनजान जगह पे ले गए जहाँ पे एक और आदमी मौजूद था और पांचों ने मिलकर दो दिन तक लगातार उसके साथ गैंगरेप किया। लड़की लड़की की हालत बहुत खराब थी, लड़की को बहुत टॉर्चर करा गया और यहाँ तक कि उसके प्राइवेट पार्ट्स में गुप्त अंगों में रॉड रॉड तक घुसा दी।
इस खबर पर हमारे संवाददाता गौरव मौजूद हैं। गौरव, Ghaziabad में थाना नंदग्राम में फिर एक बार शर्मनाक घटना देखने को मिली है। बहुत ही निंदनीय ये घटना है। एक महिला को गाड़ी में जबरदस्ती उठा के गैंगरेप का मामला सामने आया है। गैंगरेप के बाद उसके गुप्तांगों में दरिंदों ने लोहे की रॉड तक घुसा दी। ये फिर एक बार निर्भया कांड की याद दिला रहा है। बहुत ही शर्मनाक वारदात है ये। जी
बिल्कुल मनीष, इस तरह के मामले आते तो निर्भया कांड की याद दिलाएंगे दिलाएंगे। सोलह दिसंबर दो हज़ार बारह की वो रात सबको याद है जब निर्भया के साथ क्या हुआ था और उसके बाद पूरा देश में आक्रोश था। और सबसे महत्वपूर्ण बात मनीष यहाँ पर यह भी है कि आठ साल बाद उस निर्भया को यहाँ पर निर्णय मिला था, यानी परिणाम मिला था, उसको यहाँ पर जो उम्मीद थी न्याय से वो मिली। आठ साल लग गए उसको न्याय मिलने में। तो कहीं ना कहीं ये भी बताता है मनीष की सिस्टम जो कानूनी प्रक्रिया है बहुत ढीली है क्योंकि यहाँ पर तमाम तरह के दृष्टिकोण है, तमाम तरह के चरण है और तमाम तरह की चीजें ये दिखाती है कि हम बात तो करते हैं महिला सुरक्षा की, हम बात करते हैं महिलाओं के अधिकार की, पर कहीं ना कहीं जब प्रक्रिया में आते हैं तो सारे अधिकारों के साथ यहाँ पर न्याय नहीं होता है।
जी,
और जो निर्भया मामले में हुआ था कि सोलह दिसंबर दो हजार बारह का मामला था, उसके बाद उनतीस दिसंबर दो हजार बारह में निर्भया की लड़ते लड़ते संघर्ष करते करते मृत्यु हो जाती है। इसकी मृत्यु के बाद उसके बाद जो छह मुलजिम थे, जिसमें चार मुलजिम को बीस मार्च दो हजार बीस को यहाँ पर सजा दी गई थी, फांसी पर लटकाया गया था। एक मुलजिम था जो कि नाबालिग था, उसको तीन साल की सजा के बाद छोड़ दिया गया था। और एक मुलजिम था राम सिंह, जिसने खुद फांसी लगा ली थी जेल में ही। तो यहाँ पर वैसा ही मामला देखने में आ रहा। हालांकि जो Ghaziabad के एस पी निपुण अग्रवाल को कहना है कि मामला संदिग्ध है, क्योंकि महिला पहले बोल रही है कि दो दिन दो लोग थे, बाद में बोली पांच लोग थे। इसके अलावा प्रॉपर्टी का विवाद भी बताया जा रहा है। तो मनीष, प्रॉपर्टी का विवाद अलग बात है, तमाम चीजों को दरकिनार कर दें, और जो घटना हुई है ये शर्मनाक।
घटना के लिए कोई यहाँ पर हम आरोप प्रत्यारोप की बात नहीं करेंगे। विवाद भी है तो अगर किसी महिला के साथ घटना होती है तो पूरी तरह से निंदनीय है। और जिस तरह से वहां पर किया गया, आपने बताया कि गुप्तांग में रोहित की रोड में धकेल दी गई, हालांकि पुलिस इस बात से इंकार कर रही है, वो तो मेडिकल जांच के बाद कुछ भी बहुत चीज सामने आ जाएंगी। पर कहीं ना कहीं हम जरूर बताते हैं कि महिला अधिकार की बात करते हैं, महिला सुरक्षा की बात करते हैं, और महिला सुरक्षा में हम कितने मजबूत है। ये दिल्ली की बात करें, चाहे उत्तर प्रदेश की बात करें, चाहे देश के किसी भी राज्य की बात कर ले, वहां पर महिलाओं के साथ लगातार जो घटना साबित करती है कि महिला सुरक्षा, महिला अधिकार की बात करने वाला हमारा देश में तमाम बातें की जाती है, तमाम न्याय की बातें की जाती है, तमाम आगे बढ़ाने की बात की जाती है, और सुरक्षा की व्यवस्था में हम कमजोर नजर आ रहे हैं। और अपराधियों के मन में ऐसी विकृति जन्म ले जाती है, उनका दुस्साहस कैसे हो जाता है, उनकी हिम्मत कैसे हो जाती है, वो इसके कृत्यों का अंजाम देते। जब तक अभी तक न्याय व्यवस्था में कड़ी व्यवस्था नहीं होगी, संशोधन नहीं होंगे और कड़ी सजा नहीं होगी, तब तक मरीज इस तरह घटना घटती रहेंगी। और निश्चित रूप से जहाँ पर दिल्ली महिला आयोग की स्वाति मालीवाल का जिस तरह से यहाँ पर बयान आया है कि दो दिन के दुष्कर्म किया गया, उसके गुप्तांगों में रोड तक डाल दी गई, तो कहीं ना कहीं मामला जो भी हो संदिग्ध होगा, पुलिस मतलब संदिग्ध है, पर मामला ये संदिग्ध नहीं है कि इससे रेप नहीं हुआ, रेप हुआ है और निश्चित रूप से यहाँ पर आरोपी सजा होगी। हालांकि कहा यह भी गया है कि पांच में से चार आरोपी गिरफ्तार भी कर लिया गया है, एक के बाद जारी है। जी मनीष
जी गौरव, ये बहुत ही दर्दनाक घटना है क्योंकि निर्भया कांड में हुआ था, आठ साल लग गए उसको ही न्याय दिलाने में, फिर ये एक बड़ी वारदात आई है और खासतौर पर ये प्रदेश की जहाँ पे खुद इस समय सी एम योगी पूरे कमान संभाले हुए हैं। जाहिर सी बात है, मुझे लगता है कि बहुत जल्दी जल्दी इसको न्याय इनको मिलेगा, इतने आठ सालों का इनको इंतजार नहीं करना पड़ेगा। पांच लोग इस पर आरोपी इस पर गिरफ्तार किए गए हैं और उनको कब तक उनको कहीं ये प्रक्रिया फिर इतनी लंबी ना खिंच जाए, इसको लेके कहीं ना कहीं एक आंदोलित होना पड़ेगा लोगों को।
जी मैं जी जी मनीष, मैंने आपको पहले बताया कि आठ साल Nirbhaya case, सोलह दिसंबर दो हजार बारह की घटना, उनतीस दिसंबर दो हजार बारह को उसकी मृत्यु हो जाती है लड़ते लड़ते, मौत से संघर्ष करते करते, और बीस मार्च दो हजार बीस को यानी आठ साल बाद उसको न्याय मिला। और न्याय व्यवस्था में कहीं ना कहीं हमारी न्याय प्रक्रिया में संशोधन जरूरी है। इतना मामला पूरे देश में आक्रोश था, पूरे देश में केंद्र मार्च चलाया जा रहा था, लोग आक्रोशित थे, आज भी आक्रोशित है।
जी जी
और उसके बाद आठ साल की लंबी प्रक्रिया ये बताती है कि कानून में संशोधन और न्याय व्यवस्था में कुछ बदलाव बहुत जरूरी है, क्योंकि यहाँ पर क्योंकि यहाँ पर जिस तरह से ये मामले घटित हो रहे हैं, राजधानी लखनऊ में भी है, अभी हाल में दो मामले आए थे, दुस्साहस को कम करना पड़ेगा मनीष। यहाँ पर व्यवस्था और यहाँ पर कानून इतने पुख्ता और इतना सजा को इतना तेज आपको कठिन बनाना पड़ेगा कि लोगों के हौसले पस्त हो जाए और रेप करने पहले और गैंगरेप करने पहले अपराधी को पांच बार सोचना पड़ेगा। यहाँ पर केवल और केवल आपको व्यवस्था को बदलाव नहीं करना पड़ेगा, यहाँ पर विकृति भी बदलनी पड़ेगी, खुद बदलनी पड़ेगी मनीष। और यहाँ पर आपको बदलाव करने के साथ साथ कानून इतने कठिन बनाने पड़ेंगे कि आरोपी कोई भी व्यक्ति गैंग रेप और रेप करने पहले चार बार सोचे, क्योंकि रेप जैसे कृत्य के लिए हमारे समाज में कोई जगह नहीं और ऐसे अपराधियों के लिए केवल एक ही सजा होनी चाहिए जो कि निर्भया कांड में हुई थी, वो है मृत्युदंड।
जी गौरव जी गौरव, ये दूषित मानसिकता के लोगों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए और आठ साल का वक्त जैसे निर्भया कांड में लगा वैसा वक्त अब नहीं लगना चाहिए। फिलहाल इस खबर पर जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद गौरव।
जी बिल्कुल मनीष।
फिलहाल चार बजे की चार बड़ी खबरों में बस इतना ही। देश प्रदेश की खबरों के लिए देखते रहिए prime tv. नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।